हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मिथिलेश कुमार और आपका स्वागत करता हूं Udit Academy के यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि UP Polytechnic ग्रुप यानी D.Pharma_entrance_Exam की तैयारी के लिए हम लोगों ने biology का 500 प्लस प्रश्नकाल series चलाया है, जो कि काफ़ी बेहतर चल रहा है। और आज इस प्रश्नकाल series का 28th video यानी 28वां वीडियो है और 28वें वीडियो में हम लोग मानव शरीर क्रिया विज्ञान यानी ह्यूमन फिजियोलॉजी का पार्ट 2 करने वाले हैं। ठीक है, जो भी बच्चे पार्ट 1 नहीं देखे हैं पार्ट 1 को जरूर जाके देखिए, वहाँ पर मैंने बोन्स के बारे में डिस्कशन किया है, अस्थियों के बारे में सारे नाम याद करवाए हैं। ठीक है, और आप सभी को thank you कि आप लोगों ने पार्ट 1 का वीडियो का लाइक टारगेट 120 मात्र एक दिन में किया, तो इसके लिए thank you. और इस वीडियो का लाइक टारगेट है 110, फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए। और एक बात बता दूं कि ह्यूमन फिजियोलॉजी का हो सके तो पार्ट 7 तक जाएगा, तो पूरा लगातार फॉलो करते रहिए और साथ ही साथ रिवीजन करते रहिए। आपके एग्जाम में 5 से 7 क्वेश्चन का बेनिफिट जरूर देखने को मिलेगा, ये मेरा गारंटी है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि Telegram Channel Udit Academy के नाम से है, आप टेलीग्राम पे सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के बाद आपको क्लासेस के नोटिफिकेशन मिलेंगे और साथ ही साथ क्लासेस के free of cost PDF notes भी मिलेंगे और क्विज भी करवाए जाते हैं। तो देर किस बात की, ज्वाइन कीजिए। और चलिए हम लोग क्लास स्टार्ट करते हैं। ये क्वेश्चन कल क्लास, कल के क्लास का लास्ट क्वेश्चन था जो कि मैंने छोड़ा था, लेकिन आज मैं इसी क्वेश्चन से क्लास स्टार्ट कर रहा हूं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है और अच्छा कॉन्सेप्ट है एक डेंटल फार्मूला का। ठीक है, याद रखने वाली बात है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? सभी को पता होगा कि आपके भी दांत दो बार विकसित हुए हैं। एक बार बचपन में टूटा, पहले तो आया बचपन में, फिर उस वो टूटा, फिर दोबारा आया। तो इस तरीके से दांत दो प्रकार के होते हैं, एक मिल्क टीथ होते हैं, एक परमानेंट टीथ होते हैं। मिल्क टीथ टोटल 20 होता है, कितना होता है? 20, जो कि दोबारा विकसित होते हैं। और परमानेंट टीथ कितना होता है? 32, जो कि दोबारा विकसित नहीं होता है। यही पूछ रहा है कि मानव के जीवन काल में कितने बार विकसित होते हैं, दो बार विकसित होने वाले दांत कितने हैं? तो 20 हैं। कितने हैं? 20, यानी 20 दांत ऐसे होते हैं जो कि दो बार होते हैं, विकसित होते हैं, जिसको हम लोग मिल्क टीथ कहते हैं। ठीक है, ये समझ लिए। और क्या आता है आपके एग्जाम में? सीधा सीधा डेंटल फार्मूला आता है। डेंटल फार्मूला क्या होता है? दांत का किस तरीके से फार्मूला, कैसे दांत का संख्या निकाला जाता है। ठीक है, आपको क्या ध्यान रखना है, खास करके परमानेंट टीथ आपके एग्जाम में पूछेगा, क्योंकि एनसीईआरटी में यह दिया हुआ है कि एडल्ट इंसान में जो युवक होते हैं उनमें, युवक मैं बोल रहा हूँ, बच्चा नहीं बोल रहा हूँ, युवक में बोल रहा हूँ, एडल्ट में जो डेंटल फार्मूला है वो कितना होता है, कैसे होता है? तो इक्कीस तेईस बटे इक्कीस तेईस, क्या होता है? इक्कीस तेईस बटे इक्कीस तेईस। यही चीज़ बच्चा में कैसे होता है? इक्कीस जीरो दो बटे इक्कीस जीरो दो, और वही जीरो को यहाँ पे क्या किया है, नहीं शो किया है स्लाइड में, जिस कारण से यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, क्या दिख रहा है, 212 बटे 212। तो आपको ये ध्यान रखना है कि मिल्क टीथ यानी बचपन में डेंटल फार्मूला क्या है, 212 बटे 212, और परमानेंट टीथ में क्या होता है, इक्कीस तेईस बटे इक्कीस तेईस। ठीक है, चलिए मेरे ख्याल से लगता है कि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? मैं आपको एक निंजा टेक्निक बता दूं कि पाचन से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आए, दो चीज पूछेगा, या तो पाचन पूछेगा या तो अवशोषण पूछेगा। यदि पूछे कि अधिकांश पच-, पाचन किस में होता है या फिर अधिकांश अवशोषण, तो दोनों का आंसर है छोटी आंत। भैया छोटी आंत में मैक्सिमम पाचन और अवशोषण दोनों का काम होता है और इससे रिलेटेड आपके एग्जाम में कम से कम दो बार क्वेश्चन आए हैं, मैं दिखाऊंगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी मैंने सेट कर रखा है। मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? पाचन का अधि-, अधिकांश भाग म-, छोटी आंत में संपन्न होता है। ये जो दिख रहा है आपको छोटी आंत है, स्मॉल इंटेस्टाइन इंग्लिश में कहते हैं, और इसके तीन पार्ट्स होते हैं। ये भी पूछा जा सकता है स्मॉल इंटेस्टाइन के कितने पार्ट्स होते हैं? तीन पार्ट्स। वो तीन पार्ट कौन कौन से हैं? एक होता है डुओडेनम, दूसरा होता है जेजुनम, तीसरा होता है इलियम। ये तीनों पार्ट्स आपको याद रखने हैं। और डुओडेनम का शेप कैसा होता है, ज़्यादा से ज़्यादा ये पूछेगा तो इसका आकार होता है सी शेप। कैसा होता है? सी आकार का डुओडेनम होता है। मैं क्या बोल रहा हूँ आपको क्लियर करता हूँ, आप एक बार फिर से देखिए। मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? तो भैया पाचन हो या अवशोषण, छोटी आंत में होता है। और छोटी आंत को इंग्लिश में क्या कहते हैं? Small intestine. और स्मॉल इंटेस्टाइन के कितने पार्ट होते हैं? तीन। कौन कौन से? पहला पार्ट डुओडेनम, दूसरा पार्ट जेजुनम, तीसरा पार्ट इलियम। और क्या पूछेगा, डुओडेनम का आकार कैसा होता है? डुओडेनम का आकार सी आकार का होता है, यानी सी शेप का होता है। ठीक है, तो इस तरीके से आप ध्यान रखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य में पाचन क्रिया कहाँ प्रारंभ होती है? भैया आप जब खाना खाते हैं तो कहाँ से पाचन शुरू हो जाता है? तो आपको इससे पहले समझना पड़ेगा पाचन होता क्या है। देखिए पाचन क्या होता है, पाचन एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा स-, मतलब कठिन चीज़ को सरल में बदला जाता है। जैसे कोई रोटी का बड़ा टुकड़ा है, उसको तोड़ तोड़ के छोटे छोटे टुकड़ा में बदला गया, तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं? पाचन कहते हैं। पाचन यानी कि रोटी को टुकड़ा को हम लोग ऐसा छोटा टुकड़ा कर दें जिसको कि शरीर अवशोषित कर ले, उसको हम लोग क्या कहते हैं? पाचन कहते हैं। ठीक है, तो इसी पाचन प्रक्रिया मतलब क्या है कि कोई भी कॉम्प्लेक्स चीज़ को सिंपल चीज़ में बदलना। क्या करना? कॉम्प्लेक्स यानी हार्ड चीज़ को सिंपल में बदलना, मुलायम कर देना, वो एक तरीके से क्या कहलाता है? पाचन क्रिया कहलाता है। तो वो जो पाचन क्रिया कहाँ से प्रारंभ होती है? जैसे आप रोटी का टुकड़ा यदि मुंह में डालते हैं तो मुंह में ही वो क्या हो जाता है? टुकड़ा टुकड़ा हो जाता है और मुलायम हो जाता है। तो एक तरीके से क्या होता है कि मुंह से ही क्या होता है, वो पाचन प्रारंभ हो जाता है। और मुंह में ही क्या होता है, सलाइवा यानी लार होता है। लार में कुछ एंजाइम पाए जाते हैं, वो एंजाइम जो हमारे रोटी में स्टार्च है यानी कार्बोहाइड्रेट है, उसको कन्वर्ट कर देता है किसमें, ग्लूकोज में। यानी हमारा मुख का जो, हमारा जो भोजन का पाचन है वो मुख गुहा से ही स्टार्ट हो जाता है। कहाँ से? मुख से ही, क्योंकि मुख में चबाते हैं। सबसे पहली बात वो सिंपल में टूटा। फिर वहाँ पे कुछ एंजाइम भी होते हैं, वो एंजाइम क्या हैं, क्या काम करते हैं, किसको पचाते हैं, सब आगे मैंने क्वेश्चन सेट किया है। तो भैया आपको सीधा सीधा यहाँ पे ये याद रखना है कि जो भोजन का पाचन होता है वो कहाँ से प्रारंभ होता है, तो भैया मुख गुहा से, याद रखिएगा, मुख से ही, मुंह से ही पाचन स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, मुख में मंड स्टार्च का शर्करा में पाचन किसके द्वारा होता है? देखिए जब मैं बोल रहा था अभी वही चीज़ आ गया कि मुंह में जो हम लोग जैसे रोटी खाएं, रोटी में क्या पाया जाता है? स्टार्च, जिसको हम लोग क्या कहते हैं? कार्बोहाइड्रेट। वो जो स्टार्च है वो क्या है? पॉलीसेक्राइड है। क्या है? पॉलीसेक्राइड है, यानी जटिल पदार्थ है। मंड उसी को हिंदी में कहते हैं। उस मंड को किस में बदलते हैं? शर्करा यानी ग्लूकोज में। किसमें? ग्लूकोज में। तो ग्लूकोज क्या है? मोनोसेक्राइड है, ठीक है। पॉलीसेक्राइड को मोनोसेक्राइड में बदला, यानी बड़े टुकड़े, बड़े चीज को छोटे में बदला, तो ये क्या हुआ? पाचन हुआ। तो वही चीज क्वेश्चन में पूछ रहा है कि ये जो मुख में जो पाचन हो रहा है, मंड या स्टार्च को शर्करा में बदल रहा है, वो किसके द्वारा होता है, किसके द्वारा ये काम होता है? तो भैया ये काम होता है टाइलिन के द्वारा। किसके द्वारा होता है? टाइलिन नाम का एंजाइम होता है जो क्या करता है, मुख में ही स्टार्च को शर्करा में बदल देता है, ठीक है। और टाइलिन को ही हम लोग सेलेवरी एमाइलेज नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? सेलेवरी एमाइलेज। देखिए पहला ऑप्शन एमाइलेज है, लेकिन एमाइलेज नहीं होगा, कंफ्यूज नहीं होना है, सेलाइवरी एमाइलेज लिखेगा तभी होगा, ठीक है। तो टाइलिन जो है वो ऐसे एमाइलेज ले सकते थे, मैं भी कंफ्यूज हो गया, लेकिन आंसर आपका टाइलिन लिया था, तो भाई पूरा नाम होता है सेलिवरी एमाइलेज, ठीक है। तो इसलिए आपको सेलेवरी एमाइलेज याद रखना है। टाइलिन का एक और नाम है सेलिवरी एमाइलेज, और सेलेवरी एमाइलेज किस में पाया जाता है? तो भैया लार में। जैसे आपके मुंह में जो लार है उसको इंग्लिश में सलाइवा कहते हैं, और वो जो सलाइवा है उसी में सेलाइवरी एमाइलेज नाम का एंजाइम होता है जिसका नाम है टाइलिन, और वही टाइलिन एंजाइम स्टार्च को शर्करा में बदलता है। फिर आपका जब क्वेश्चन होगा कि मैं तो पता है ना कि कॉन्सेप्ट क्लियर करूंगा, तो मैं आपका क्वेश्चन होगा कि वो टाइलिन एंजाइम कहाँ से निकलता है, वो जो सेलेवरी एमाइलेज आप एंजाइम का नाम बोल रहे हैं वो कहाँ से निकलता है? तो भैया सेलेवरी ग्लैंड यानी लार ग्रंथि, हमारे मुंह में जो लार आता है वो लार ग्रंथि से निकलता है। तो वो लार ग्रंथि कौन कौन से हैं? तो भैया सेलिवरी ग्लैंड आपको दिख रहा होगा, सेलिवरी ग्लैंड यानी लार ग्रंथि से ही लार प्रोड्यूस होते हैं, और उसी लार में टाइलिन एंजाइम है, और वही टाइलिन क्या करता है, मंड या स्टार्च को शर्करा में बदलता है, ठीक है। फिर वो शर्करा सेलिवरी जो ग्लैंड है वो लार ग्रंथि, वो कितने टाइप के होते हैं? तीन टाइप के। एक होते हैं पेरोटिड ग्लैंड, दूसरे होते हैं सब मैंडिबुलर, और तीसरे होते हैं सब लिंगुअल। मेरे साथ बोलिए, तो ये आपको पढ़ना है, आपके सिलेबस में है कि सेलिवरी ग्लैंड जो कितने टाइप के होते हैं, तीन टाइप के होते हैं। कौन कौन से? तो parotid gland, sub mandibular gland, sub maxillary gland, ठीक है। और क्या पढ़ना है कि सबसे बड़ा सेलिवरी ग्लैंड, सबसे बड़ा लार ग्रंथि कौन सा है? तो पेरोटिड ग्लैंड, देखने से भी पता चल रहा होगा। और पेरोटिड ग्लैंड कहाँ होता है? कान के पास होता है। कहाँ होता है? कान के पास होता है। और सबलिंगुअल ग्लैंड कहाँ होता है? जीभ के नीचे होता है। कहाँ होता है? जीभ के नीचे होता है, ठीक है।
क्लियर हो रहा है कॉन्सेप्ट, कहीं फंसना नहीं है कि सेलिवरी ग्लैंड तीन प्रकार के होते हैं, एक होता है पैरोटिड ग्लैंड, दूसरा होता है सब मैंडिबुलर ग्लैंड, तीसरा होता है सब लिंगुअल ग्लैंड। सबसे बड़ी सेलिवरी ग्लैंड कौन सी है, सबसे बड़ी लार ग्रंथि, तो वो है पैरोटिड ग्लैंड, ठीक है। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाचन तंत्र का हिस्सा नहीं है, निम्नलिखित में से कौन सा जो है पाचन तंत्र का हिस्सा नहीं है? तो भैया पाचन तंत्र का हिस्सा कॉर्निया नहीं है। कॉर्निया देख रहे होंगे आप फोटो में, वो आंख वाले हिस्से को कहते हैं, इस हिस्से को हम लोग क्या कहते हैं, कॉर्निया कहते हैं। तो कॉर्निया भैया पांच पाचन तंत्र से कोई लेना देना नहीं रखता है, क्योंकि ये आंख वाला सिस्टम से लेना देना रखता है। और जो भी ऑप्शन है यकृत, पित्ताशय, आंत, ये सब पाचन तंत्र से रिलेटेड चीज है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शरीर के लिए एंजाइम आवश्यक होते हैं क्योंकि शरीर में जो एंजाइम है, जैसे टाइलिन एंजाइम है, वो एंजाइम किस लिए है? जीव रासायनिक क्रिया को उत्प्रेरक करने के लिए। ये क्या होते हैं? जीव रासायनिक क्रिया के उत्प्रेरक होते हैं। अब जीव रासायनिक क्रिया क्या है? आपके बॉडी में जो बायोकेमिकल रिएक्शन होता है, यानी जो ग्लूकोज, जो स्टार्च है यानी मंड है, वो टूटा किस में? ग्लूकोज में। तो ये एक बायोकेमिकल रिएक्शन हुआ, यानी क्या हुआ? रासायनिक क्रिया हुआ, जीव रासायनिक क्रिया। तो उसके लिए उत्प्रेरक का काम, उसको करवाने वाला काम कौन होता है? एंजाइम। एंजाइम के बिना कोई भी चीज़ का पाचन नहीं हो सकता है, ठीक है। तो एंजाइम जो है शरीर के लिए क्यों आवश्यक है? क्योंकि ये जीव रासायनिक क्रिया के क्या हैं? उत्प्रेरक के रूप में काम करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम है। देखिए हर चीज़ को पचाने के लिए क्या होता है? एंजाइम होता है, नाम अलग अलग होता है एंजाइम का। तो दूध को पचाने वाला एंजाइम का नाम है रेनिन। क्या करता है? रेनिन नाम का एंजाइम है जो कि दुग्ध प्रोटीन को पचाता है, ठीक है। दूध वाले प्रोटीन को पचाता है कौन? रेनिन नाम का। और दूध में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? केसीन नाम का प्रोटीन पाया जाता है। किस नाम का? केसीन नाम का प्रोटीन पाया जाता है, कैसीन प्रोटीन, जिसके कारण दूध का रंग क्या होता है? सफेद होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिक अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ अवशोषित किए जाते हैं? आपको मैंने बोला था ना शुरुआत में ही कि चाहे पाचन हो या अवशोषण हो, यदि पूछ दे कि अधिकतम पाचन कहाँ होता है, फिर भी स्मॉल इंटेस्टाइन यानी छोटी आंत। अगर पूछ दे अधिकतम अवशोषण कहाँ होता है, फिर भी छोटी आंत यानी स्मॉल इंटेस्टाइन में, ठीक है। वही पूछ रहा है अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ अवशोषित किए जाते हैं, तो भैया छोटी आंत में, ठीक है। और छोटी आंत के तीन टाइप होते हैं, डुओडेनम, जेजुनम एंड इलियम। और डुओडेनम का आकार कैसा होता है? सी आकार का होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? भैया मैंने अभी बताया था ना। अब देखिए ये आपका पीवाईक्यू है, ये भी आपका पीवाईक्यू था, मैंने पहले अपने बेसिस पे क्वेश्चन करवाया, फिर ये भी आपका previous year question है, ये भी आपका previous year question है। भैया लार में टाइलिन एंजाइम पाया जाता है, जो कि क्या करता है, मैंने बोला था ना सेलाइवा में यानी लार में पाया जाता है, जिसको हम लोग सेलेवरी एमाइलेज कहते हैं। और यही सेलेवरी एमाइलेज को टाइलिन बोला जाता है। और ये टाइलिन करता क्या है, मेरे साथ बोलिए, स्टार्च यानी मंड को शर्करा में बदलता है। कहाँ पे? मुख गुहा में, मुंह में ही, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्न निम्नांकित में से किसकी खास आवश्यकता होती है? भैया पेट में जो भोजन पचेगा बिना एंजाइम के भोजन नहीं पच सकता है। यह आपको पता चल गया होगा अभी तक में कि भैया दूध को पचाने के लिए अलग से एंजाइम है, प्रोटीन को पचाने के लिए अलग से एंजाइम है, फिर लिपिड को पचाने के लिए अलग से एंजाइम है, स्टार्च को पचाने के लिए अलग से एंजाइम है। तो अलग अलग चीज़ का पचाने के लिए अलग अलग एंजाइम होता है। इस कारण से जो पेट पेट में जो भोजन का पाचन होता है वो बिना एंजाइम के पॉसिबल नहीं है। तो इसलिए क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा पेट में भोजन को पचाने के लिए जो निम्नांकित में से किसकी खास आवश्यकता होती है वो है एंजाइम। ठीक है, आवश्यकता तो पानी की भी होती है, लेकिन जितना एंजाइम है भैया एंजाइम मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए लार किसके पाचक में सहायता होती है? जी आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर में आया हुआ है। ठीक है, लार किसके पाचन में सहायता करती है? तो भैया लार में क्या होता है? टाइलिन। और टाइलिन क्या करता है? स्टार्च का पाचन करता है। तो इस तरीके से आपका अपने माइंड को एक्टिव रखना है। इसलिए मैं बोलता हूँ कि ऐसा जरूरी नहीं कि मैं जो लिखवाऊँ, मैं जो क्वेश्चन करवाऊँ सेम आ जाए, नहीं, मेरे बोलने से आपका क्वेश्चन, मेरे बोली हुए बोले हुए कॉन्सेप्ट को सुनने से आपका क्वेश्चन क्लियर होगा। इसलिए मेरे क्लास को जब भी करो तो कॉन्शियस होकर क्लास करो, क्योंकि मैं बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को कवर अप करता हूँ। कभी क्लास में बकवासी ज़्यादा नहीं करता हूँ, हाँ कभी कताल बोलने लगता हूँ क्योंकि वो बोलना जरूरी होता है, वही करता हूँ जो आपके भलाई के लिए हो। ठीक है, लार किसके पाचन में सहायक होता है? तो भैया स्टार्च के सहायक में। क्यों? क्योंकि लार में क्या पाया जाता है? Ptyalin enzyme. टाइलिन को क्या कहते हैं? सेलिवरी एमाइलेज कहते हैं। टाइलिन का काम क्या है? स्टार्च, उसी को हिंदी में कहते हैं मंड। वही स्टार्च या मंड को किसमें बदलता है? शर्करा में बदलता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है मानव के आमाशय में अम्ल एक्स उत्पन्न होता है जो भोजन के पाचन में सहायता करता है। यहाँ एक्स है, देखिए बोल रहा है कि ये जो आमाशय है, आमाशय यानी क्या होता है? पेट। इस पेट में जो एक एक्स अम्ल उत्पन्न होता है, पता नहीं वो क्या उत्पन्न होता है, लेकिन कोई अम्ल है जो कि एक्स उत्पन्न होता है, वो भोजन के पाचन में क्या करता है? सहायता करता है। तो वो कौन सा है? तो भैया हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। यह तो आपको पता होगा, ये बहुत फेमस क्वेश्चन है। आमाशय के द्वारा कौन सा हार्मोन, हार्मोन नहीं, हार्मोन नहीं, एंजाइम, आमाशय के द्वारा कौन सा एंजाइम होता है रिलीज? तो वह है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, जो कि भोजन के पचाने में सहायता प्रदान करता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है मानव शरीर में भोजन का रक्त द्वारा अवशोषण का सर्वाधिक कहाँ होता है भैया? देखिए वही क्वेश्चन है, इसी तरीके से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं कि मानव शरीर का रक्त द्वारा अवशोषण सर्वाधिक कहाँ होता है, चाहे अवशोषण हो चाहे पाचन हो, वो कहाँ होगा? छोटी आंत में। ठीक है, समझ गए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रोटीन का पाचन कहाँ से प्रारंभ होता है?
देखिए मैंने बोला था भोजन का पाचन कहाँ से, चाहे रोटी खाइए, चावल खाइए, कुछ भी खाइए, जो सिर्फ मैंने भोजन बोला था तो वो होगा आंसर क्या, मुख से, क्योंकि भोजन में बहुत सारी चीज़ होते हैं, प्रोटीन भी होता है, कार्बोहाइड्रेट भी होता है और स्टार्च भी होता है। तो किसी न किसी चीज़ का पाचन तो मुंह से स्टार्ट होता है, लेकिन प्रोटीन का पाचन मुंह से नहीं होता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना होगा। इसका पाचन उदर गुहा से शुरू होता है। उदर गुहा यानी अमाशय, अमाशय यानी पेट, ठीक है, पेट से शुरू होता है किसका, प्रोटीन का पाचन। और प्रोटीन को पाचन करने वाला एंजाइम का नाम है पेप्सिन नाम का एंजाइम है। पेप्सिन प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड में बदल देता है, ठीक है। आपको लेक्चर से डरना नहीं है, यहाँ थोड़ा हार्ड हार्ड वर्ड का यूज हो रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं तभी तो मैं कर रहा हूँ ना यूज। उदर गुहा में पेप्सिन नाम का एंजाइम रिलीज होता है जो कि प्रोटीन के पाचन में मदद करता है, ठीक है, क्लियर है कॉन्सेप्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आमाशय द्वारा स्रावित रस भोजन को आसानी से पचा लेते हैं। अभी मैंने पढ़ा था ना, आमाशय से जो अम्ल निकलता है वो कौन सा है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, उसी के बारे में बात कर रहे हैं, उसी रस के बारे में। आसानी से भोजन को पचा लेते हैं, लेकिन आमाशय स्वयं इन पाचक रसों से अप्रभावित रहते हैं, क्योंकि देखिए क्वेश्चन ये बोल रहा है कि आमाशय में तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल रिलीज होता है, और आप जानते हैं कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, आप नहीं जानते तो मैं बता दूं, एच सी एल जिसको हाइड्रोक्लोरिक अम्ल कहते हैं वो काफ़ी एसिडिक होता है, यानी अम्लीय होता है, उसका पीएच मान काफ़ी कम होता है, इतना पावर उसमें होता है यदि आपके हाथ पे वो गिरा दिया जाए तो आपका हाथ जल जाएगा। वो चीज़ हमारे पेट से रिलीज होता है। तो कहने का चाह रहा है कि जब वो खाना को पचा सकता है तो हमारे पेट को ही क्यों नहीं पचाता है? जब हम मांस खाते हैं तो मांस पचता है कि नहीं? तो इसका आंसर है क्योंकि हमारे आमाशय के दीवार में श्लेष्मा यानी म्यूकस के द्वारा सुरक्षित रहती है। भैया श्लेष्मा यानी म्यूकस एक चिपचिपा का चिपचिपा टाइप का क्या होता है, लेयर होता है जो कि एच सी एल को इनएक्टिव कर देता है, समझे। तो अब आमाशय की दीवार पे जो म्यूकस है यानी श्लेष्मा है, उसी के कारण वो जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है हमारे आमाशय की दीवार को कोई तरीके का प्रभाव नहीं डालता है और खाने को पचाने में मदद करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पचे हुए भोजन में मौजूद विषैले पदार्थ का कौन सा अंग अवशोषण करता है? देखिए कोई भी भोजन क्या हुआ, पचा हुआ है, तो पचा हुआ भोजन का क्या, अब उसमें कुछ विषैला पदार्थ भी होगा, हर चीज़ तो फायदेमंद नहीं होता है, कुछ विषैला पदार्थ भी है, उसका अवशोषण कौन करता है, यानी गंदा चीज़ का अवशोषण कौन करता है जिसको शरीर से बाहर निकालना है, तो वो उसका काम है कौन, किडनी। किसका काम है, किडनी। किडनी को हिंदी में क्या कहते हैं, वृक्क कहते हैं। और किडनी ही हमारे बॉडी का फिल्टर का काम करता है, यानी क्या करता है, फिल्टर। जो भी विषैला पदार्थ है उसको कौन ले लेता है, किडनी, और किडनी फिर बाहर निकाल देता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेप्सिन एंजाइम बदल देता है। पेप्सिन एंजाइम क्या करता है, मैंने बताया था ना अभी, पेप्सिन एंजाइम प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड में बदल देता है। किसमें बदल देता है, प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड में। किसमें, प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड में। कौन, पेप्सिन एंजाइम। और पेप्सिन एंजाइम कहाँ से रिलीज होता है, स्टमक से। स्टमक यानी आमाशय से। आमाशय को और क्या कहते हैं, उदर गुहा कहते हैं, ठीक है।
और वो पॉलीपेप्टाइड फिर धीरे धीरे किस में बदल जाता है, अमीनो अम्ल में। वो कौन करता है, तो कुछ प्रोटियोजेज एंजाइम होते हैं, वो आपको ध्यान नहीं रखना है। लेकिन पेप्सिन एंजाइम का काम क्या है, तो प्रोटीन का पाचन करना, इतना आपको ध्यान रखना है। फिर पेप्सिन एंजाइम क्या करता है, तो प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड में बदल देता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाचन क्रिया में प्रोटीन निम्नलिखित में से किस पदार्थ में बदल जाते हैं। मैं बोल रहा था ना, प्रोटीन को किस में बदल देते हैं, पॉलीपेप्टाइड में। फिर पॉलीपेप्टाइड के बाद एमिनो एसिड में बदल जाता है, एमिनो अम्ल में। किसमें, एमिनो अम्ल में, क्योंकि प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड के फॉर्म में हम लोग अवशोषित नहीं कर सकते हैं, उसको अमीनो अम्ल के फॉर्म में तोड़ना पड़ता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वह अंग कौन है जो मानव शरीर में ग्लाइकोजेन को ग्लाइकोजेन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को जमा करता है। तो भैया ग्लाइकोजेन के रूप में हमारे शरीर में कार्बोहाइड्रेट को, देखिए ग्लाइकोजेन क्या है, ये ग्लाइकोजेन एक तरीके से इमरजेंसी के लिए यूज होता है। ग्लाइकोजेन जो है वो ग्लूकोज नहीं है, वो क्या करता है कि हमारा लीवर यानी यकृत, इसका आंसर यकृत है। हमारा जो ये यकृत है आपको दिख रहा होगा, ये यकृत ग्लाइकोजेन को स्टोर करके रखता है किसके रूप में, कार्बोहाइड्रेट के रूप में, ताकि वो जब आप यदि फास्टिंग करेंगे, यदि आपके पास खाना नहीं खाएंगे तो अगर कार्बोहाइड्रेट की कमी हुई तो वही ग्लाइकोजेन टूट टूट के कार्बोहाइड्रेट बनेगा, फिर वही कार्बोहाइड्रेट टूट टूट के क्या देगा आपको, ऊर्जा देगा। तो ठीक है, तो वह कौन सा अंग है जो मानव शरीर में ग्लाइकोजेन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को जमा रखता है, तो वो जमा करता है, तो वो यकृत है। कौन है, यकृत है। तो आज का क्लास कैसा लगा, मेरे ख्याल से आपको बेहतर लगा होगा। तो एक कमेंट जरूर कर दीजिए कि हाँ सर क्लास समझ में आ गया, जिससे मेरे को सेटिस्फेक्शन मिल जाए, क्योंकि थोड़ा हार्ड टॉपिक है ह्यूमन फिजियोलॉजी, पढ़ाना है तो भाई पढ़ना है तो क्या करोगे, सब बच्चा अगर छोड़ेगा तो आपके लिए तो पॉजिटिव पॉइंट है ना, तो छोड़ना कुछ भी नहीं है भैया। बायोलॉजी में मैं मैक्सिमम पॉइंट्स को कवर करने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो आपके लिए Udit pharmacy नाम से एप्लीकेशन है, प्ले स्टोर पे जाइए, इंस्टॉल कीजिए। यहाँ पे बेसिक सॉल्यूशन कोर्स है, यहाँ पे कुछ हैंड रिटन नोट्स हैं बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ के, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी हैं, और साथ ही साथ एमसीक्यूज़ भी हैं नोट्स से रिलेटेड, तो आप जाके प्रैक्टिस कर सकते हैं, जिससे आपको पता चलेगा आपका तैयारी कैसा है, ठीक है। और कोई दिक्कत है तो इस नंबर पे कॉन्टैक्ट कीजिए, थ्री हंड्रेड रुपीज़ प्राइस है, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और पार्ट थ्री भी जरूर देखिएगा, नेक्स्ट वीडियो भी टाइम पे आएगा। बस आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए और अच्छे से दबा के शेयर कीजिए ताकि हर नीडी पीपल के पास पहुंचे ये फ्री ऑफ कॉस्ट वीडियो, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ओके बाय।